हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आपके पास कोई एक्स्ट्रा फ़ोन है तो आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने मोबाइल को एक cctv कैमरे में कन्वर्ट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही उस बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए ये कैसे करते हैं देखते हैं। तो सबसे पहले आप प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए। उसके बाद आप यहाँ पर सर्च कीजिए IP Webcam. उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन को आपको यहाँ से डाउनलोड करना है। तो मैंने डाउनलोड कर रखा है, तो मैं इसे यहाँ से ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर कोई सेटिंग नहीं करनी है, इन्हें डिफ़ॉल्ट रहने देना है। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो आपको स्टार्ट सर्वर का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए ये कैमरा ऑन हो गया है यहाँ पर, और यहाँ पर आपको एक आईपी एड्रेस दिख रहा होगा, ये देखिए, इसको आपको यहाँ से नोट कर लेना है। आप चाहें तो आप यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं और आप चाहें तो यहाँ से आईपी को शेयर भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर रन बैकग्राउंड पर क्लिक करना है और यहाँ ओके कर दीजिए इसे। उसके बाद ये बैकग्राउंड में रन होता रहेगा। अब उसके बाद हम अपने लैपटॉप स्क्रीन पर चलते हैं और आपको दिखाते हैं। तो मैं अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पर आ गया हूँ। उसके बाद आपको यहाँ से ब्राउज़र ओपन करना है। आप अपने फ़ोन का ही ब्राउज़र यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद उस आईपी एड्रेस को जो कॉपी किया था उसको आपको यहाँ पर टाइप करना होगा। तो मैं इसे यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ। और एंटर करना है। एंटर करने के बाद आप इस पेज पर आ जाएंगे। अब उसके बाद आपको यहाँ पर Javascript पर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं हमारा फ़ोन एक cctv कैमरे की तरह काम कर रहा है। ये देखिए। उसके बाद आप यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको देखिए कैमरे का ऑप्शन मिलता है यहाँ पर। अभी बैक कैमरा इसका ऑन है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर क्लिक करके इसके फ्रंट कैमरे को भी यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। ये देखिए फ्रंट कैमरा ऑन हो गया है।
इसे बैक कर सकते हैं यहाँ से। उसके बाद आप इसकी Flash लाइट को भी यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देखें यहाँ पर Flash लाइट ऑन हो गई है, तो मैं यहीं से इसको कंट्रोल कर सकता हूँ। उसके बाद यहाँ पर नाइट विज़न है, यहाँ पर आप जूम भी कर सकते हैं इसे। यहाँ पर बहुत से ऑप्शन हैं। उसके बाद आप एडवांस सेटिंग में जाएंगे तो आपको वीडियो रेजोल्यूशन का ऑप्शन है। यहाँ पर से आप जिस रेजोल्यूशन में रखना चाहते हैं उसे यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर फ़ोटो रेजोल्यूशन है, आप फ़ोटो को जिस रेजोल्यूशन में रखना चाहते हैं वो यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर ऑडियो को आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप फ़ोटो क्लिक करना चाहते हैं तो यहाँ पर टेक फ़ोटो पर क्लिक करेंगे तो फ़ोटो क्लिक हो जाएगा। अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर रिकॉर्डर कंट्रोल, आप यहाँ से रिकॉर्ड करेंगे तो ये रिकॉर्डिंग होने लगेगी। ये देखिए रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है। और ये रिकॉर्डिंग और फ़ोटो आपको फाइल मैनेजर में IP Webcam नाम का एक फ़ोल्डर होगा, वहाँ पर ये आपको सारी मिलेंगी। ये देखिए यहाँ पर बहुत से ऑप्शन हैं, आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं अपने फ़ोन को। और ये बिल्कुल cctv कैमरे की तरह काम कर रहा है। ये देखिए आप यहाँ से इसे फुल स्क्रीन में भी प्ले कर सकते हैं। ये देखिए, तो आपने देखा कैसे आप अपने फ़ोन को एक cctv कैमरे में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।